नमस्कार, मैं स्वतंत्र कुमार और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल शॉर्ट हैंड टीम पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में जनसत्ता के संपादकीय से ग्यारह सौ छप्पन शब्दों के डिक्टेशन को हम लोग लेने वाले हैं। इसे हम दो अलग-अलग स्पीड में लेंगे। पहली बार में नब्बे की स्पीड में, तो दूसरी और आखिरी बार में इसी डिक्टेशन को हम सौ की स्पीड में लेने वाले हैं। डिक्टेशन के लिए कम से कम हम लोग दो न्यूज़पेपर का प्रयोग करेंगे। आज अगर हम जनसत्ता के संपादकीय से डिक्टेशन को ले रहे हैं तो दूसरे दिन हमारी कोशिश ये रहेगी कि हम दैनिक जागरण के संपादकीय से डिक्टेशन को लें। डिक्टेशन के पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को जरूर ज्वाइन कर लें। ग्रुप का लिंक इसी वीडियो के ठीक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो नब्बे की स्पीड में आपका डिक्टेशन स्टार्ट होगा पाँच सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। नए कृषि कानूनों को लेकर किसानों का रुख लगातार तीखा होता जा रहा है, तो इसके पीछे बड़ा कारण सरकार का उदासीन, टालमटोल वाला और हठधर्मी रवैया है। अब स्थिति यह है कि दिल्ली की सीमाओं पर धरना दिए बैठे किसानों ने संसद के करीब पहुंचकर अपनी समांतर संसद चलानी शुरू कर दी है। उनका कहना है कि सांसद आम लोगों का वोट पाकर ही संसद पहुंचते हैं। वे याद रखें कि सदन में किसानों की बात उठानी है। सरकार किसानों से बात नहीं कर रही, इसलिए उन्हें अपनी बात रखने के लिए यह तरीका निकालना पड़ा है। इस समांतर संसद में किसान नेताओं ने निर्वाचित सांसदों को धमकाया भी कि अगर वे किसानों की मांगों को संसद में नहीं उठाएंगे तो उन्हें इसका नतीजा भी भुगतना पड़ सकता है। हालांकि ज़्यादातर विपक्षी दल शुरू से किसानों की मांग के समर्थन में रहे हैं। इसे लेकर कांग्रेस नेताओं ने फिर संसद परिसर में विरोध प्रदर्शन किया। दूसरे विपक्षी दलों की तरफ से भी इसे लेकर सदन में हंगामा स्वाभाविक है। किसान आंदोलन को चलते आठ महीने हो गए।
कड़ी सर्दी, धूप और बारिश झेलते किसान सड़कों पर डेरा डाले हुए हैं, मगर सरकार की तरफ से कोई व्यवहारिक रास्ता निकालने की पहल अब तक नहीं दिखी है। पैरा, किसान अपनी मांग पर अड़े हैं कि तीनों नए कृषि कानून रद्द किए जाएं और न्यूनतम समर्थन मूल्य की गारंटी दी जाए, मगर सरकार किसी भी रूप में कानून वापस लेने को तैयार नहीं है। इस हठधर्मिता में कोई बीच का रास्ता नहीं बन रहा। कानून बनाना सरकारों का काम है, मगर उसे लेकर अगर नागरिकों की तरफ से कोई आपत्ति दर्ज कराई जाती है तो उस पर विचार करना, उन कमियों को दूर करना भी सरकार का ही दायित्व है। हालांकि सरकार कहती रही है कि वह किसानों के सुझावों के मुताबिक इन कानूनों में संशोधन को तैयार है, पर जिन बिंदुओं को लेकर किसानों को ऐतराज है उन पर वह बात ही नहीं करना चाहती। दरअसल ये कानून जिन स्थितियों में पारित कराए गए उससे ही सरकार की मंशा पर सवाल उठने शुरू हो गए थे। अनेक कृषि विशेषज्ञ, किसान संगठन इन कानूनों में फसलों की खरीद, भंडारण, सहकारी खेती आदि से जुड़े प्रावधानों को खेती किसानी के लिए खतरा मानते रहे हैं। इनके जरिए खेती पर कारपोरेट घरानों के कब्जे की आशंका जताई जाती रही है। उन्हें इन कानूनों में संशोधन की गुंजाइश नजर नहीं आती, इसलिए वे उन्हें पूरी तरह रद्द करने की मांग कर रहे हैं। पैरा, कानूनों को उचित ठहराने के लिए सरकार ने कभी तार्किक ढंग से बात नहीं की, बल्कि उसे इस आंदोलन को ही बदनाम करने की कोशिश करते अधिक देखी गई। पहले इसे देश के एक छोटे से हिस्से के किसानों का आंदोलन बताया गया, फिर इसे खालिस्तान समर्थक कहा गया, फिर अनेक तरीकों से धरने पर बैठे किसानों को परेशान करने की कोशिश की गई। अनेक किसान नेताओं और उनका समर्थन कर रहे लोगों पर राजद्रोह का मामला दर्ज करके उन्हें जेलों में डाल दिया गया। इस तरह किसानों की नाराजगी लगातार बढ़ती गई। अगर सरकार सचमुच इस आंदोलन की गंभीरता को समझती तो शायद यह नौबत न आने पाती कि किसान संसद सत्र के समांतर अपनी संसद लगाते। हरियाणा, पंजाब और उत्तर प्रदेश के पश्चिमी इलाके में गांव-गांव में जनप्रतिनिधियों को किसानों का मुखर विरोध झेलना पड़ रहा है। सरकार इस मसले को जितना टालेगी, नज़रअंदाज या किसानों को छकाने का प्रयास करेगी, उतना ही इस आंदोलन का रुख उग्र होने की आशंका बनी रहेगी। पैरा, पंजाब में पिछले कुछ समय से सत्ताधारी कांग्रेस के भीतर जिस तरह की गुटबाजी और खींचतान चल रही थी, उससे साफ था कि अगर इस मसले को जल्दी कोई हल नहीं निकाला गया तो आने वाले विधानसभा चुनाव में पार्टी की राह आसान नहीं होगी। इसलिए कांग्रेस में शीर्ष स्तर से कई कोशिशें की गईं, लेकिन राज्य के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह और नवजोत सिंह सिद्धू के बीच तल्खी कम नहीं हो पा रही थी।
जबकि फिलहाल देश भर में पार्टी के ढांचे से लेकर राज्यों की सत्ता के मामले में कांग्रेस जिस नाजुक दौर से गुजर रही है, उसके मद्देनज़र पंजाब में खुद को बचाना और मैदान में टिकाए रखना उसके लिए प्राथमिक है। शायद यही वजह है कि पंजाब में चुनावों के मद्देनज़र जनता के समर्थन का समीकरण अपने पक्ष में बनाए रखने के लिए पार्टी ने एक तरह से जोखिम उठाया और अध्यक्ष पद नवजोत सिंह सिद्धू को सौंपा। लेकिन आशंका के अनुरूप कैप्टन अमरिंदर सिंह के खेमे में पार्टी के इस फैसले का स्वागत नहीं हुआ। हालत यह थी कि सिद्धू को राज्य कांग्रेस का अध्यक्ष बनाने के संकेत मिलने के बाद अमरिंदर सिंह ने राज्य की राजनीति में जरूरत से ज्यादा दखल न देने की सलाह देते हुए शीर्ष नेतृत्व को पत्र भी लिखा। पैरा, इसमें दो राय नहीं कि राजनीतिक माहौल के लिहाज से कांग्रेस के लिए पंजाब के हालात अनुकूल नहीं हैं। किसान अपनी मांगों के साथ दिल्ली की सीमाओं पर डटे हुए हैं और राज्य भर में आंदोलन का असर देखा जा रहा है। नए कृषि कानूनों के खिलाफ चल रहे इस आंदोलन में स्वाभाविक ही किसानों के निशाने पर केंद्र सरकार और भाजपा हैं। इसके बावजूद इस माहौल का फायदा उठाकर जनता का समर्थन अपनी ओर ठोस तरीके से मोड़ पाने में कांग्रेस को अगर कामयाबी नहीं मिल सकी तो सकी है तो इसकी वजह क्या हो सकती है? जाहिर है कांग्रेस के भीतर इस बात को लेकर मंथन चल रहा है और इसी कड़ी में नए प्रयोग के तौर पर सिद्धू को राज्य में पार्टी की अध्यक्षता सौंपी गई है।
मगर एक स्पष्ट फैसले के बाद भी पार्टी में कलह फिलहाल शांत होती नहीं दिख रही है। सोमवार को सिद्धू ने राज्य में कांग्रेस के 80 में से अपने पक्ष में बासठ विधायकों का समर्थन हासिल होने का दावा करके कैप्टन अमरिंदर सिंह के सामने एक नई चुनौती पेश कर दी। पैरा यों राजनीति में मतभेद को कोई अस्थायी प्रवृत्ति नहीं माना जाता। व्यवहारिक पैमाने पर किसी भी नेता का कद इस बात पर निर्भर करता है कि उसके पीछे जनता और पार्टी सदस्यों का कितना बड़ा तबका खड़ा है। फिलहाल चूंकि सिद्धू ने इसमें बाजी मार ली है, इसलिए अब अमरिंदर सिंह के रुख में थोड़ी नरमी दिखी है। हालांकि यह देखने की बात होगी कि राज्य ढांचे में इस बदलाव के बाद दोनों खेमों के बीच सकारात्मक तालमेल बन पाता है या नहीं, खास तौर पर जब तब जब एक समय अमरिंदर सिंह के लिए परेशानी का सबब बने राजिंदर बाजवा, सुखजिंदर रंधावा और सुखविंदर सरकारिया ने अब सिद्धू का दामन थाम लिया है। इसके अलावा थोड़े वक्त पहले तक राज्य में पार्टी के ज़्यादातर विधायक अमरिंदर सिंह के साथ थे और अब सिद्धू करीब तीन चौथाई विधायकों के अपने साथ होने का दावा कर रहे हैं। इस नई परिस्थिति को कैप्टन अमरिंदर सिंह कितनी सहजता से स्वीकार कर पाएंगे और अध्यक्ष पद पर होने के नाते सिद्धू कितना सबको साथ लेकर चलने का रास्ता तैयार कर पाएंगे, यह इस बात पर निर्भर करेगा कि केंद्रीय नेतृत्व दोनों के बीच शक्ति संतुलन का कैसा नया ढांचा खड़ा कर पाता है। स्टॉप। सौ की स्पीड में आपका डिक्टेशन स्टार्ट होगा पाँच सेकंड के बाद, तब तक के लिए आप रेडी रहें।
स्टार्ट। नए कृषि कानूनों को लेकर किसानों का रुख लगातार तीखा होता जा रहा है तो इसके पीछे बड़ा कारण सरकार का उदासीन, टालमटोल वाला और हठधर्मी रवैया है। अब स्थिति यह है कि दिल्ली की सीमाओं पर धरना दिए बैठे किसानों ने संसद के करीब पहुंचकर अपनी समांतर संसद चलानी शुरू कर दी है। उनका कहना है कि सांसद आम लोगों का वोट पाकर ही संसद पहुंचते हैं। वे याद रखें कि सदन में किसानों की बात उठानी है। सरकार किसानों से बात नहीं कर रही, इसलिए उन्हें अपनी बात रखने के लिए यह तरीका निकालना पड़ा है। इस समांतर संसद में किसान नेताओं ने निर्वाचित सांसदों को धमकाया भी कि अगर वे किसानों की मांगों को संसद में नहीं उठाएंगे तो उन्हें इसका नतीजा भी भुगतना पड़ सकता है। हालांकि ज़्यादातर विपक्षी दल शुरू से किसानों की मांग के समर्थन में रहे हैं। इसे लेकर कांग्रेस नेताओं ने फिर संसद परिसर में विरोध प्रदर्शन किया। दूसरे विपक्षी दलों की तरफ से भी इसे लेकर सदन में हंगामा स्वाभाविक है। किसान आंदोलन को चलते आठ महीने हो गए। कड़ी सर्दी, धूप और बारिश झेलते किसान सड़कों पर डेरा डाले हुए हैं, मगर सरकार की तरफ से कोई व्यवहारिक रास्ता निकालने की पहल अब तक नहीं दिखी है। पैरा, किसान अपनी मांग पर अड़े हैं कि तीनों नए कृषि कानून रद्द किए जाएं और न्यूनतम समर्थन मूल्य की गारंटी दी जाए, मगर सरकार किसी भी रूप में कानून वापस लेने को तैयार नहीं है।
इस हठधर्मिता में कोई बीच का रास्ता नहीं बन रहा। कानून बनाना सरकारों का काम है, मगर उसे लेकर अगर नागरिकों की तरफ से कोई आपत्ति दर्ज कराई जाती है तो उस पर विचार करना, उन कमियों को दूर करना भी सरकार का ही दायित्व है। हालांकि सरकार कहती रही है कि वह किसानों के सुझावों के मुताबिक इन कानूनों में संशोधन को तैयार है, पर जिन बिंदुओं को लेकर किसानों को ऐतराज है उन पर वह बात ही नहीं करना चाहती। दरअसल ये कानून जिन स्थितियों में पारित कराए गए उससे ही सरकार की मंशा पर सवाल उठने शुरू हो गए थे। अनेक कृषि विशेषज्ञ, किसान संगठन इन कानूनों में फसलों की खरीद, भंडारण, सहकारी खेती आदि से जुड़े प्रावधानों को खेती किसानी के लिए खतरा मानते रहे हैं। इनके जरिए खेती पर कारपोरेट घरानों के कब्जे की आशंका जताई जाती रही है। उन्हें इन कानूनों में संशोधन की गुंजाइश नजर नहीं आती, इसलिए वे उन्हें पूरी तरह रद्द करने की मांग कर रहे हैं। पैरा कानूनों को उचित ठहराने के लिए सरकार ने कभी तार्किक ढंग से बात नहीं की, बल्कि उसे इस आंदोलन को ही बदनाम करने की कोशिश करते अधिक देखी गई। पहले इसे देश के एक छोटे से हिस्से के किसानों का आंदोलन बताया गया, फिर इसे खालिस्तान समर्थक कहा गया, फिर अनेक तरीकों से धरने पर बैठे किसानों को परेशान करने की कोशिश की गई। अनेक किसान नेताओं और उनका समर्थन कर रहे लोगों पर राजद्रोह का मामला दर्ज करके उन्हें जेलों में डाल दिया गया। इस तरह किसानों की नाराजगी लगातार बढ़ती गई। अगर सरकार सचमुच इस आंदोलन की गंभीरता को समझती तो शायद यह नौबत न आने पाती कि किसान संसद सत्र के समांतर अपनी संसद लगाते। हरियाणा, पंजाब और उत्तर प्रदेश के पश्चिमी इलाके में गांव-गांव में जनप्रतिनिधियों को किसानों का मुखर विरोध झेलना पड़ रहा है। सरकार इस मसले को जितना टालेगी, नज़रअंदाज या किसानों को छकाने का प्रयास करेगी, उतना ही इस आंदोलन का रुख उग्र होने की आशंका बनी रहेगी। पैरा, पंजाब में पिछले कुछ समय से सत्ताधारी कांग्रेस के भीतर जिस तरह की गुटबाजी और खींचतान चल रही थी, उससे साफ था कि अगर इस मसले को जल्दी कोई हल नहीं निकाला गया तो आने वाले विधानसभा चुनाव में पार्टी की राह आसान नहीं होगी। इसलिए कांग्रेस में शीर्ष स्तर से कई कोशिशें की गईं, लेकिन राज्य के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह और नवजोत सिंह सिद्धू के बीच तल्खी कम नहीं हो पा रही थी, जबकि फिलहाल देश भर में पार्टी के ढांचे से लेकर राज्यों की सत्ता के मामले में कांग्रेस जिस नाजुक दौर से गुजर रही है, उसके मद्देनज़र पंजाब में खुद को बचाना और मैदान में टिकाए रखना उसके लिए प्राथमिक है। शायद यही वजह है कि पंजाब में चुनावों के मद्देनज़र जनता के समर्थन का समीकरण अपने पक्ष में बनाए रखने के लिए पार्टी ने एक तरह से जोखिम उठाया और अध्यक्ष पद नवजोत सिंह सिद्धू को सौंपा, लेकिन आशंका के अनुरूप कैप्टन अमरिंदर सिंह के खेमे में पार्टी के इस फैसले का स्वागत नहीं हुआ। हालत यह थी कि सिद्धू को राज्य कांग्रेस का अध्यक्ष बनाने के संकेत मिलने के बाद अमरिंदर सिंह ने राज्य की राजनीति में जरूरत से ज्यादा दखल न देने की सलाह देते हुए शीर्ष नेतृत्व को पत्र भी लिखा।
पैरा, इसमें दो राय नहीं कि राजनीतिक माहौल के लिहाज से कांग्रेस के लिए पंजाब के हालात अनुकूल नहीं हैं। किसान अपनी मांगों के साथ दिल्ली की सीमाओं पर डटे हुए हैं और राज्य भर में आंदोलन का असर देखा जा रहा है। नए कृषि कानूनों के खिलाफ चल रहे इस आंदोलन में स्वाभाविक ही किसानों के निशाने पर केंद्र सरकार और भाजपा हैं। इसके बावजूद इस माहौल का फायदा उठाकर जनता का समर्थन अपनी ओर ठोस तरीके से मोड़ पाने में कांग्रेस को अगर कामयाबी नहीं मिल सकी तो सकी है तो इसकी वजह क्या हो सकती है? जाहिर है कांग्रेस के भीतर इस बात को लेकर मंथन चल रहा है और इसी कड़ी में नए प्रयोग के तौर पर सिद्धू को राज्य में पार्टी की अध्यक्षता सौंपी गई है। मगर एक स्पष्ट फैसले के बाद भी पार्टी में कलह फिलहाल शांत होती नहीं दिख रही है। सोमवार को सिद्धू ने राज्य में कांग्रेस के 80 में से अपने पक्ष में बासठ विधायकों का समर्थन हासिल होने का दावा करके कैप्टन अमरिंदर सिंह के सामने एक नई चुनौती पेश कर दी। पैरा, यों राजनीति में मतभेद को कोई अस्थायी प्रवृत्ति नहीं माना जाता। व्यवहारिक पैमाने पर किसी भी नेता का कद इस बात पर निर्भर करता है कि उसके पीछे जनता और पार्टी सदस्यों का कितना बड़ा तबका खड़ा है। फिलहाल चूँकि सिद्धू ने इसमें बाजी मार ली है, इसलिए अब अमरिंदर सिंह के रुख में थोड़ी नरमी दिखी है। हालाँकि यह देखने की बात होगी कि राज्य ढांचे में इस बदलाव के बाद दोनों खेमों के बीच सकारात्मक तालमेल बन पाता है या नहीं, खास तौर पर जब।
तब जब एक समय अमरिंदर सिंह के लिए परेशानी का सबब बने राजिंदर बाजवा, सुखजिंदर रंधावा और सुखबिंदर सरकारिया ने अब सिद्धू का दामन थाम लिया है। इसके अलावा थोड़े वक्त पहले तक राज्य में पार्टी के ज़्यादातर विधायक अमरिंदर सिंह के साथ थे और अब सिद्धू करीब तीन चौथाई विधायकों के अपने साथ होने का दावा कर रहे हैं। इस नई परिस्थिति को कैप्टन अमरिंदर सिंह कितनी सहजता से स्वीकार कर पाएंगे और अध्यक्ष पद पर होने के नाते सिद्धू कितना सबको साथ लेकर चलने का रास्ता तैयार कर पाएंगे, यह इस बात पर निर्भर करेगा कि केंद्रीय नेतृत्व दोनों के बीच शक्ति संतुलन का कैसा नया ढांचा खड़ा कर पाता है। स्टॉप। तो दोस्तों, इस तरह से आज का वीडियो हम लोगों का कंप्लीट हुआ। मेरा प्रयास अगर आपको अच्छा लगा तो कृपया इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दिया करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जस्ट बगल में आपको बेल आइकन मिलेगा, उसे भी प्रेस कर दें ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियोज आपको समय समय पर मिलते रहें और आप घर बैठे संकेत लिपि को सीख सकें। धन्यवाद।